नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेश। आज के इस वीडियो में बताऊंगा कैसे ultrasound का report पढ़ा जाता है। देखिए दोस्तों, दो चीज़ों का ध्यान रखना होता है। अगर आप दोनों चीज़ों को समझ जाते हैं तो आप किसी भी चीज़ का ultrasound हो, चाहे वो पेट का हो या फिर प्रेगनेंसी का हो, आप बहुत आसानी से समझ सकते हैं कि बीमारी कौन सी हुई है। देखिए दोस्तों, सबसे पहला चीज़ का ध्यान क्या रखना होता है, जब भी आप ultrasound कराते हैं तो जो भी चीज़ें यहाँ पर निकल के आती है, जैसे कि आपके सामने मैं दिखाता हूँ, एक देखिए ये होल एब्डोमिनल ultrasound का report है, ठीक है। ये बहुत पहले कराया गया था और अभी जो पेशेंट है बिल्कुल ठीक है। तो क्या समझ आती है, देखिए यहाँ पे होल एब्डोमेन का मतलब होता है कि लीवर हो गया, गॉल ब्लैडर हो गया, पेनक्रियाज हो गया, जितना भी चीज़ यहाँ पे दिख रहे हैं सब ऑर्गन दिखाई दे रहा है और साथ में उसकी स्थिति यहाँ पे दिखाई दे रही है। तो सबसे पहला चीज़ में क्या ध्यान देना है कि यहाँ पे जो भी चीज़ दिखाई दे रही है अगर बड़े अक्षर में लिखा हुआ है तो वहीं पे समस्या है। जैसे कि लीवर यहाँ पे देख सकते हैं इन लार्ज इन साइज, यानी कि लीवर का जो साइज़ है बड़ा हो गया है। इसके बाद यहाँ पर सब कुछ देख सकते हैं क्या चीज़ लिखा हुआ है। उसके नीचे आते हैं गॉल ब्लैडर में कुछ दिक्कत नहीं है। उसके बाद से यहाँ पे सी बी डी सब कुछ देख रहे हैं नॉर्मल दिखाई दे रहा है। यहाँ पे राइट ओवरी देख सकते हैं, तो यहाँ पे ये जो है थोड़ा सा गाढ़ा अक्षर में लिखा हुआ है, यानी कि इन दोनों का जो भी साइज़ है इनके साइज़ में थोड़ा सा अंतर दिखाई दे रहा है, इसलिए यहाँ पे ऐसा बना हुआ है। इसके नीचे आप देखते हैं यहाँ पर भी है, अदर्स में देखते हैं एक्सेस गैस ऑफ सीन। और आपको सबसे पहले तो मैंने आपसे बताया कि आपको देखना है कि जितने भी चीज़ें आप दिखाई दे रहे हैं सबसे गाढ़ा कहाँ पे लिखा हुआ है उसी में समस्या है। और दूसरा चीज़ इम्प्रेशन, इम्प्रेशन में जो भी बीमारी डायग्नोस्ड होती है पता चल जाता है। यहाँ देखते हैं यहाँ पे mild hepatomegaly with fatty liver, यानी कि इस पेशेंट को मतलब माइल्ड का मतलब होता है बहुत ही कम जो है फैटी लीवर की समस्या हो गई थी। अभी जो है पेशेंट ठीक हो गया है। तो आपको दो चीज़ों का ध्यान रखना है। सबसे पहले तो यहाँ पे इंप्रेशन, सबसे लास्ट में आपको इंप्रेशन देखना है, उसके पहले आपको यहाँ से देखना शुरू करना है और जहाँ पर बड़े बड़े अक्षर में लिखा हुआ है, गाढ़ा लिखा हुआ है, आपको उन अक्षरों को अच्छे से देख लेनी है। आप बहुत अच्छे से समझ सकते हैं कि बीमारी क्या हुई है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत अच्छा रहा होगा। ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ जानकारी के लिए बनाया गया था। अच्छा लगा ये तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।